Hello friends, foodisha's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम एकदम टेस्टी, हेल्दी और एकदम कम तेल में karelapyaz ki sabji बना के तैयार करेंगे। तो एकदम टेस्टी बन के तैयार होगी और एकदम कम तेल में हम बना के तैयार करेंगे, फिर भी ये कड़वा नहीं लगेगा। तो इसके लिए हमने छोटे वाले करेला को धो के अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप चाहे तो बड़े वाले करेला भी ले सकते हैं। और दो मीडियम साइज़ के हमने प्याज लिए हैं। तो पहले अभी हम करेला को कट कर लेंगे। तो ये ऊपर और नीचे का पार्ट हम निकाल देंगे और करेला को अभी हम राउंड राउंड ऐसे एकदम पतले पतले स्लाइस में हमें कट करके तैयार करना है। एकदम पतले पतले स्लाइस करेंगे ताकि ये जल्दी से कुक भी हो जाएगा और एकदम टेस्टी और क्रिस्पी बन के तैयार होंगे करेला। तो अभी इसमें जो बड़े बड़े सीड्स होंगे ऐसे निकाल लेने हैं हमें, ये हमें यूज़ नहीं करने हैं। तो ये हमने सारे करेला को एकदम पतले पतले स्लाइस में कट करके तैयार कर लिया है। अभी हम इसमें नमक डाल देंगे। तो ये हमने एक टीस्पून नमक लिया है, उसको एकदम अच्छे से डाल के हाथ से ही हमें एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि करेला की सब्जी बिल्कुल कड़वी नहीं लगेगी नमक डाल देंगे तो। तो इसको अच्छे से हाथ से मिक्स कर मसल के एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी हम इसको एक घंटे के लिए इसको ढक के रख देंगे। और इसको एक घंटे के बाद दो से तीन पानी से हमें धो लिया है। तो ये देखिए अच्छे से धो के हमने एक घंटे के बाद करेला को क्लीन कर लिया है। और अनियन की भी एकदम अच्छी सी पतली पतली ऐसे खड़ी स्लाइस कर ली है। तो ये अभी हम इसकी सब्जी बनाएंगे। तो अभी हमने आयरन का पैन लिया है, उसमें वन टेबलस्पून जितना ऑयल लिया है, उसमें हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे और वन टीस्पून अभी हम इसमें तिल डाल देंगे। और जो हमने करेला धो के रेडी करके रखा था वो इसमें डाल देंगे और इसको स्लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए तेल में अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है ताकि करेला एकदम कड़वा नहीं लगेगा और एकदम क्रिस्पी हमारी सब्जी बन के तैयार होगी। तो इसको अभी हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे। एक से दो मिनट के बाद अभी हम इसमें नमक डाल देंगे हाफ टी स्पून, हल्दी पाउडर डाल देना है हाफ टी स्पून और अच्छे से मिक्स कर लेना है। हल्दी और नमक अच्छे से मिक्स हो जाए तभी हम इसको स्लो फ्लेम पे ढक्कन लगा के पाँच से सात मिनट के लिए इसको जब तक थोड़े सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसको पका लेंगे। तो पाँच से सात मिनट के बाद ये देखिए करेला थोड़े कुक हो गए हैं। तो अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक बार चेक कर लेंगे। तो ये करेला थोड़ा कुक हो गया है। तो अभी हम इसमें जो अनियन स्लाइस करके रखे थे वो डाल देंगे और उसको भी एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। पहले एकदम अच्छे से करेला को और अनियन को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। तो अभी हम पहले धनिया पाउडर ऐड कर देंगे वन टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर आपके टेस्ट के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम इसमें कच्ची मूंगफली के दाने को क्रश कर लिया था मोटा मोटा तो वो दो टेबल स्पून जितने ऐड कर देंगे और एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है ताकि मसाले जले नहीं तो इसको स्लो फ्लेम पे ही अच्छे से मिक्स करना है। तो ये अच्छे से सारे मसाले एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए, तब तक हमें मिक्स कर लेना है। और इसको अभी हम ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि अनियन और करेला जो भी थोड़ा कच्चा था तो वो कुक हो जाएगा। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट के बाद करेला एकदम अच्छे से कुक हो गए हैं। तो ये हमारा एकदम कम तेल में एकदम टेस्टी और हेल्दी करेला की सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो अभी हम गैस ऑफ़ कर देंगे और इसमें हाफ़ टी स्पून अमचूर पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा करेला बनके तैयार हो गया है। अभी हम इसमें धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा एकदम टेस्टी, हेल्दी और एकदम कम तेल में बना हुआ करेला की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। आप इसको पराठा के साथ, नान के साथ, किसी के भी साथ ले सकते हैं। तो एकदम टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार होगी और ये आपको इसको स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में। दो से तीन दिन तक ये ख़राब नहीं होगी और बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। आप ज़रूर से ट्राई करना। आप ये सब्ज़ी को सफ़र में भी ले जा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो thank you all.